Welcome to MALUKA IAS। हम लोग Prelims बूस्टर सीरीज का अब अगला चैप्टर डिस्कस करने जा रहे हैं, अगला पार्ट है ये। इस सीरीज को Prelims 2023 जो होने वाला है उसके लिए बहुत अच्छे से डिज़ाइन किया गया है ताकि हर सब्जेक्ट में आप लोग बहुत ही अच्छे से सेलेक्टेड टॉपिक्स पर काम कर सको, सेलेक्टेड चीज़ों को बहुत अच्छे से पढ़ सको और आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये टॉपिक जो है इसमें से क्वेश्चन किस तरह से बनते हैं और किस तरह तक, कितनी गहराई तक आपको उस टॉपिक में जाना है। इन चीज़ों को ध्यान में रखकर इस सीरीज़ को डिज़ाइन किया गया है। तो हम लोग लगातार इसमें आगे बढ़ते हुए चले जा रहे हैं। पॉलिटी का हमारा ये नेक्स्ट पार्ट है। अभी तक हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ें, मौलिक अधिकार देख लिए हैं, ठीक है, नीति निर्देशक तत्वों को लेकर देख लिया है, संविधान को लेकर जो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि थी, संविधान निर्माण को लेकर चीजें थी, है ना, जो जो चीजें इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट थी वो हम लोगों ने देखा। पिछली वीडियो में हम लोगों ने संसदीय व्यवस्था और संघात्मक व्यवस्था को लेकर बहुत अच्छे से चीजों को जाना था। आज हम लोग दो तीन टॉपिक और अच्छे से पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले तो संविधान की जो मूल संरचना है इसको लेकर भाई दो चार चीजें समझ लीजिए, अगर सवाल आता है, ठीक है, तो आप लोगों को अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। Basic structure of Indian constitution, इसके बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए आप लोगों को। देखो भाई, सबसे पहली चीज तो ये याद रखनी है कि इसका जिक्र जो है ना, संविधान में इसका जिक्र नहीं है, ठीक है, संविधान में उल्लेख नहीं है। ऐसा नहीं, बहुत बार यूपीएससी इस तरह से कंफ्यूज करता है कि क्या इसका संविधान में जिक्र है, ये संविधान में जिक्र नहीं है इसका, ठीक है। तो फिर ये लाया कहां से आया, कहां से कॉन्सेप्ट? न्यायपालिका ने इस कॉन्सेप्ट को लाया है, ठीक है। आप लोगों ने अभी तक पढ़ लिया होगा, फिर भी जल्दी से ब्रीफ में थोड़ा सा बता देता हूं। देखो भाई, सुप्रीम कोर्ट और जो केंद्र सरकार है इसके बीच में लंबी लड़ाई चलती रही, जिसका जो निष्कर्ष है, लड़ाई किस बात को लेकर थी कि संविधान में जो संशोधन है, है ना, उसकी, उसके लिए संसद की शक्तियों की क्या सीमा है, क्या संसद जो है संविधान के पूरे पार्ट को चेंज कर सकती है, उसको रोकने वाला कोई नहीं है, क्या उसकी शक्तियां जो हैं संविधान को संशोधन को लेकर, क्या वो असीमित शक्तियां हैं? यह देखो, यह सरकार चाहती थी कि इस तरह से चीजें होनी चाहिए कि हमारी शक्तियों पर कोई कंट्रोल नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये चीज लगातार सुप्रीम कोर्ट के साथ और सरकार का टकराव चलता रहा। तो लास्ट में सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोली, हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया था सरकार की इस बात को कि ठीक है, आप लोगों की इस बात को माना जाता है कि आप लोग पूरे संविधान में चेंज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप चेंज कर सकते हैं। फिर जो है केशवानंद भारती केस में, केशवानंद भारती केस में सुप्रीम के एक कोर्ट जो है वो एक, आपको पता है कि एक नया कॉन्सेप्ट लेकर आया है जिसको क्या बोलते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने यह बात बोली कि ठीक है, आप पूरा संविधान चेंज कर लीजिए, पर जो संविधान की मूलभूत संरचना है ना, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। एकदम से जो है सरकार के लिए नया कॉन्सेप्ट था, न्यायपालिका की तरफ से दिया गया। और बेसिक स्ट्रक्चर जो है, जो बेसिक स्ट्रक्चर जो है, इसको डिफाइन करने का राइट सुप्रीम कोर्ट ने किसके पास रख लिया? अपने पास, न्यायपालिका ने खुद के पास रख लिया कि हम निर्धारित करेंगे कि संविधान की मूल संरचना क्या है। इसके पीछे सुप्रीम कोर्ट ने लॉजिक ये दिया कि देखिए, जब संविधान विशेषज्ञों ने संविधान को तैयार किया था ना, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं पर उनकी बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत मेहनत का वर्क था और उनके उद्देश्य थे सरकार को लेकर, है ना, उद्देश्य थे देश को लेकर कि किस तरह से देश जो है भविष्य में आगे बढ़ेगा। तो हम कोशिश करेंगे कि जब संविधान निर्माण हुआ था उसको लेकर कुछ चीजें बनाई गई थी, कुछ उद्देश्य सोचे गए थे, उन उद्देश्यों का बिखराव ना हो, है ना। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इस सिद्धांत को दिया कि आप मूल संरचना चेंज नहीं कर सकते हैं जो संविधान विशेषज्ञों के मन में थी देश को लेकर, ठीक है। अब वो मूल संरचना कौन डिसाइड करेगा? ये सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा, है ना। तो जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने, अगर आप लोगों ने देखा होगा, जैसे कई अभी तक भी पूरी तरह से इसको डिफाइन नहीं किया गया है, कुछ कुछ चीजें जैसे जैसे डिसीजन आते रहते हैं सुप्रीम कोर्ट इसमें ऐड करता रहता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा संसदीय व्यवस्था को लेकर ये संविधान की मूलभूत संरचना है, है ना। सरकार का जो संघीय व्यवस्था जो है भारतीय सरकार की, या संविधान में जो संघीय व्यवस्था है वो भी क्या है, मूलभूत विशेषता है। स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायपालिका की स्वतंत्रता जो है संविधान की मूलभूत विशेषता है। धर्मनिरपेक्षता संविधान की मूलभूत विशेषता है। ये किसने किसने डिसाइड किए हैं? ये सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किए हैं। अगर आप लोग देखेंगे तो इस चीज को आप लोग ध्यान से समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो चीजें अगर आप लोगों ने एग्जाम्पल के फॉर्म में देखें तो सुप्रीम कोर्ट ने एनजैक जो था, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, उसको रद्द कर दिया था। किस क्या क्या लॉजिक देकर? यही कि ये न्यायपालिका की स्वतंत्रता का हनन कर रहा है और न्यायपालिका की स्वतंत्रता जो है मूल संरचना का पार्ट है जिसको सरकार चेंज नहीं कर सकती है, ठीक है। तो इसको लेकर कहानी अब आप लोग समझ लीजिए। पहली चीज, संविधान में उसका उल्लेख नहीं है। दूसरी चीज, न्यायपालिका की तरफ से लाया गया है। तीसरी चीज, सरकार पूरे संविधान में, कई बार बच्चे कंफ्यूज रहते हैं क्या मौलिक अधिकारों में चेंज किया जा सकता है? बिल्कुल चेंज किया जा सकता है, कर सकती है सरकार, बट मौलिक अधिकारों में भी कुछ प्रावधान ऐसे हैं जैसे विधि की समता, ठीक है, इन चीजों को लेकर वो सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा, उन चीजों को चेंज नहीं कर सकती जो मूल संरचना है। और मौलिक अधिकारों के अंदर मूल संरचना क्या है ये न्यायपालिका डिसाइड करेगी, है ना। तो कहीं ना कहीं पर सुप्रीम कोर्ट ने पावर अपने पास रख ली। ये जो कॉन्सेप्ट है पूरी तरह से मूल संरचना को लेकर है, इसको सरकार जो है चेंज नहीं कर सकती। अब जल्दी से हम लोग देख सकते हैं केंद्र राज्य संबंधों को लेकर क्या स्थिति है, ठीक है, केंद्र राज्य संबंध, ठीक है। सबसे पहले देखिए, देखिए भाई, केंद्र, आपको पता है सरकार जो है हमें संघात्मक व्यवस्था है भारत में, हम लोगों ने पिछली क्लास में डिस्कस किया था, फेडरल सिस्टम है। तो सरकार की शक्तियां जो हैं वो बटी हुई हैं, केंद्र सरकार की अपनी शक्तियां हैं, राज्य सरकार की अपनी शक्तियां हैं। इसको लेकर जो है दोनों के बीच में एक कहीं ना कहीं पर शक्तियों का बंटवारा जो है वो संविधान ने खुद ही कर दिया है, ठीक है। आप लोग इस चीज को लेकर अच्छे से क्लियर होंगे। अब यहां पर यह समझने का प्रयास करिए कि सर केंद्र और राज्य के बीच में ना मेनली जो सवाल बनता है, सबसे पहले ये देखिए, कौन कौन सी समितियां हैं जो केंद्र राज्य संबंधों को लेकर अभी तक बनाई गई हैं। अगर आप लोगों ने देखा होगा एक से दो साल के पहले का Prelims का पेपर, तो राजमन्नार समिति पूछी गई थी, बहुत बार सरकारिया आयोग पूछ लिया गया था, पुंछी कमीशन पूछ लिया गया था, तो आप लोगों को याद होना चाहिए। देखिए राजमन्नार समिति जो है ये केंद्र राज्य संबंधों को लेकर बनाई गई थी, ठीक है। राजमन्नार समिति मतलब केंद्र राज्य संबंध मतलब किस तरह से संबंधों में और बेहतरीन किए जा सकते हैं, है ना। केंद्र और राज्य के बीच में आप लोग देखते होंगे ना, समय समय पर आप लोगों को टकराव देखने को मिलता है। तो यह ध्यान में रखकर कि कैसे संबंधों को और बेहतरीन तरीके से इंप्रूव किया जा सकता है, कैसे केंद्र सरकार के निर्देश जो है वो राज्यों को मानने चाहिए, इन चीजों को लेकर कैसे इंप्रूव, तो अपने अपने लेवल पर कई बार राज्य सरकारों ने भी समितियां गठित की हैं। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था कि राजमन्नार समिति जो है वो किससे जुड़ी हुई है, उसका विषय क्या था, क्यों गठित किया था। इसको तमिलनाडु ने गठित किया था, ठीक है, लगभग लगभग 1969 में इसको गठित किया गया था और इसका उद्देश्य यही था कि केंद्र राज्य संबंधों में सुधार हेतु कहीं ना कहीं पर सिफारिशें करना। दूसरी समिति आप लोग यहां पर देखिए, ठीक है, इसी के बाद एक आनंदपुर साहिब प्रस्ताव भी आया था, ठीक है, आनंदपुर साहिब प्रस्ताव भी आया था। यह प्रस्ताव जो है मुझे लगता है 1973 के आसपास आया था। इसका सीक्वेंस भी आप लोगों को पता होना चाहिए, है ना। ये जो समितियां मैं बता रहा हूं इसका सीक्वेंस भी पता होना चाहिए, उद्देश्य तो मैं आप लोगों के ऊपर लिख कर रखा ही हूं, ठीक है। तो आनंद आनंदपुर साहिब प्रस्ताव ये पंजाब सरकार की तरफ से लाया गया था चीजें, और इन्होंने सिफारिश की थी। बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं, देखो जो राज्य सरकार की तरफ से समितियां बनाई जाएंगी ना, आप सोच के देखिए वो क्या चाहेंगे कि राज्य के पास ज्यादा पावर होनी चाहिए, केंद्र के पास पावर कम होनी चाहिए, है ना, यही तो रहेगा। इन दोनों समितियों का एजेंडा यही रहा, इसलिए सरकार ने इसको पूरी तरह से खारिज कर दिया। तीसरी समिति जो है जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो सरकारिया आयोग, ये केंद्र सरकार की तरफ से गठित किया गया, ठीक है, सरकारिया आयोग। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे सबसे पहले इसको। तो सरकारिया आयोग का गठन कब किया गया, नाइनटीन जो है 83 में, ठीक है। सरकारिया आयोग ये भी केंद्र राज्य संबंधों को लेकर, और इसकी बहुत सारी सिफारिशें सरकार ने मान ली थी। अब एक और देख लीजिए, पुंछी आयोग जो है, ठीक है, पुंछी आयोग जो है ये 2007 में गठित किया गया था और इसका उद्देश्य भी यही था कि सरकार केंद्र और राज्य संबंधों को लेकर अपनी सिफारिशें दे, ठीक है। तो ये चार समितियां कम से कम इनका सीक्वेंस आप लोग याद रखेंगे। सबसे पहले राजमन्नार समिति है तमिलनाडु के द्वारा, आनंदपुर साहिब प्रस्ताव है पंजाब सरकार के द्वारा, सरकारिया आयोग है 1983 में, और पुंछी आयोग जो है, पुंछी कमीशन जो है 2007 में बनाया गया, ठीक है। अब एक चीज और आप यहां पर ही समझ लेंगे, अंतरराज्य जो आपको पता है परिषद जो है, है ना, इंटर स्टेट काउंसिल को लेकर जो चीजें हैं उसको भी अच्छे से जल्दी से देख लीजिए। जो जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो आप लोगों को पता होनी चाहिए, उसके बारे में सवाल किस तरह से बने हैं ये भी आप लोगों को अच्छे से पता होने चाहिए, ठीक है। एक है इंटर स्टेट काउंसिल, अंतरराज्य परिषद, इसके बारे में याद रखो। सबसे पहले एक चीज याद रखो, इसको लेकर जो सवाल बनता है, एक किसकी सिफारिश पर, क्या ये, अच्छा सबसे पहले ये देखो, क्या ये स्थायी आयोग है, क्योंकि जिक्र तो इसका संविधान में है, ठीक है, संविधान में जिक्र है, बट क्या स्थायी है? नहीं, ये गलत हो जाएगा, यह स्थायी नहीं है, क्योंकि इसका जो गठन किया गया था वो सरकारिया आयोग की की सिफारिश पर किया गया था, ठीक है। सरकारिया आयोग, अभी हम लोगों ने उसका जिक्र किया था ना, सरकारिया आयोग ने की सिफारिश पर इंटर स्टेट काउंसिल बाद में बनाई गई नाइनटीन एटीज़ के दौर में, अगर आप लोग देखेंगे तो ये बाद में बना, इसका मतलब स्थायी तो नहीं है, जिक्र तो था संविधान में बट बनाई नहीं सरकार ने। कौन गठित कर सकता है? राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है ना, राष्ट्रपति जो है इसका कहीं ना कहीं पर इसका गठन करते हैं, आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। दूसरा, इंटर स्टेट काउंसिल जो है इसके जो अध्यक्ष हैं वो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है, ये अच्छे से याद रखेंगे। उपाध्यक्ष कौन होते हैं? जितने भी स्टेट हैं उनके जो सीएम हैं और यूनियन टेरिटरी में अगर हैं तो गवर्नर जो हैं वो कहीं ना कहीं पर उसके उपाध्यक्ष होंगे। काम क्या होगा इंटर स्टेट काउंसिल का? राज्यों के संबंध में आपस में बहुत अच्छे से संबंध विकसित करना, अगर कोई विवाद है उसको लेकर आपस में मत विकसित कर सकें या परामर्श कर सकें एक दूसरे से, और आपस में एक सहमति को बिल्ड कर सकें, है ना, एक कंसेंसस बिल्ड कर सकें किसी विवाद को लेकर। बहुत सारे मुद्दे इसके लेकर गठित किए जाते हैं। तो सबसे पहले एक चीज याद रखिए, ये संवैधानिक संस्था तो है, इन्हीं चीजों को लेकर यूपीएससी कंफ्यूज करता है। ये संवैधानिक संस्था तो है, क्या ये एक विधिक संस्था है? नहीं, ये संवैधानिक संस्था है, बट ये स्थायी संवैधानिक संस्था नहीं है, ठीक है। स्थायी का मतलब क्या होता है? जो हम हर टाइम पे बना रहे या जिसको लगातार रेगुलेटेड तरीके से बनाया जा रहा है, इसका कोई फिक्स टाइम नहीं है। जब राष्ट्रपति को ठीक लगता है तब ये इंटर स्टेट काउंसिल का गठन राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। और याद रखना है इसके अध्यक्ष जो हैं, अंतरराज्य परिषद जो होती है इसके अध्यक्ष होते हैं भारतीय प्रधानमंत्री, और इसके उपाध्यक्ष कौन होते हैं? राज्यों के सीएम होते हैं, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखनी है, मैंने आपको बताया। और साथ में सरकारी आयोग की सिफारिश पर इसको गठित किया गया था। और एक चीज याद रखिएगा, डिफरेंस समझ लीजिए, इसका जो डिसीजन होता है, निर्णय जो होता है, वो अनुच्छेद 131 में जो सुप्रीम कोर्ट की पावर है केंद्र राज्यों को लेकर, जो डिसीजन देते हैं केंद्र राज्य सुप्रीम कोर्ट, उससे संपूरक है, मतलब उसी तरह का सेम पावर है इसके पास, बट डिफरेंस पता क्या है, इसकी जो सिफारिश है या जो डिसीजन है या निर्णय जो है आपस में, वो बाध्यकारी नहीं है, बट कोर्ट जो डिसीजन देगा वो बाध्यकारी होगा। कोर्ट का डिसीजन क्या होगा? सुप्रीम कोर्ट अगर डिसीजन देगा तो मानना पड़ेगा केंद्र को भी राज्य को भी, बट इंटर स्टेट काउंसिल जो है, अंतरराज्य परिषद जो अगर कोई डिसीजन देती भी है तो जरूरत नहीं है कि ये लोग माने भी, ठीक है। ये सिफारिश होती है बस इसके बारे में। तो सुप्रीम कोर्ट के साथ संपूरक तो है, बट डिफरेंस क्या है, यह बाध्यकारी नहीं है, यह सलाहकारी है, बट कहीं ना कहीं पर जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है वो बाध्यकारी। तो आप लोग कहीं ना कहीं पर इंटर स्टेट काउंसिल को लेकर, अंतर्राज्य परिषद को लेकर जो यूपीएससी बार बार सवाल पूछता है, इसको लेकर भी कहानी अच्छे से समझ गए होंगे, ठीक है। जल्दी से अब हम लोग देखते हैं आपातकालीन प्रावधान को लेकर, ठीक है। आपात प्रावधान जो है भारतीय संविधान में, उसको लेकर भाई चीजें अच्छे से समझ लो।
बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। है क्या? इमरजेंसी प्रोविडेंट है। कोई ऐसी स्थिति बन गई है जब आपात लगाना जरूरी है, तो आपातकाल लगेगा तो उसका कंट्रोल किसके पास आ जाएगा, पावर किसी के पास आ जाएगी, केंद्र सरकार के पास, है ना। तो राज्य जो है कहीं ना कहीं पर उस दौरान पंगु बनकर रह जाते हैं, केंद्र के पास शक्तियां जो हैं ज्यादा केंद्रित हो जाती हैं। सबसे पहले देखो किन तरीकों से लगाया जा सकता है। पहला, राष्ट्रीय आपात लगता है, ठीक है। राष्ट्रीय आपात जो है ये आप लोग देखेंगे 352 जो है अनुच्छेद इसके तहत लगता है। और कौन कौन से आधार हैं इसके? युद्ध, बाह्य आक्रमण, ठीक है ना, और सशस्त्र अगर आपका जो है विद्रोह हुआ है उसके आधार पर यह किया जा सकता है। याद रखिएगा ये जो सशस्त्र विद्रोह का जो प्रावधान है इसको याद रखिए, बहुत बार यूपीएससी ने Prelims में पूछा है। सशस्त्र विद्रोह, पहले इसकी जगह पर क्या था? आंतरिक गड़बड़ी था, आंतरिक गड़बड़ी लिखा हुआ था। अगर आप लोगों ने देखा हो तो इंदिरा गांधी सरकार ने जब आपातकाल लगाया था, ठीक है, 1975 में आंतरिक आपातकाल जब लगाया था तो किस आधार पर लगाया था? ये आंतरिक गड़बड़ी हो गई। तो सरकार ने जो उसके बाद सरकार आई मोरारजी देसाई की, उन लोगों ने यह कहा कि आंतरिक गड़बड़ी वर्ड सही नहीं है, ठीक है। आपको पता है किस तरह से आपातकाल में सत्ता का दुरुपयोग हुआ था, आप लोग अच्छे से जानते होंगे। तो फिर उस वर्ड को बदलकर क्या लिख दिया गया? सशस्त्र विद्रोह। तभी आपातकाल लगाएंगे जब सशस्त्र विद्रोह हो। इसको कौन से अमेंडमेंट के माध्यम से किया गया था ये याद रखना है, ठीक है। चवालीसवें संवैधानिक संशोधन के माध्यम से यह बताया गया कि सशस्त्र विद्रोह अगर होगा, तीसरा प्रावधान, तब जाकर चीजें होंगी, ठीक है। तो एक तो राष्ट्रीय आपातकाल किन किन आधारों पर लगाया जा सकता है मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। युद्ध हो या सशस्त्र विद्रोह हो, है ना, बाह्य आपातकाल आप तरह से लगेगा। अच्छा एक चीज समझिए, अगर युद्ध या बाह्य आक्रमण के तौर पर आपातकाल लग रहा है तो उसको बोलेंगे राष्ट्रीय आपातकाल, है ना। बट अगर हम लोग आंतरिक जो है ये सशस्त्र विद्रोह के आधार पर हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे? आंतरिक आपातकाल, ठीक है। अच्छे से समझ ली चीजें, जल्दी से और चीजें भी इसको लेकर देखिए भाई। मैंने आपको बोला पावर जो है वो कहीं ना कहीं पर केंद्र सरकार के पास आ जाती है। अगर केंद्र सरकार चाहे तो कहीं ना कहीं पर राज्य सूची के विषयों पर भी कानून बना सकती है संसद जो है, है ना। और राष्ट्रपति जो हैं अध्यादेश जारी कर सकते हैं राज्य सूची के विषयों पर, है ना। बट एक चीज याद रखिएगा यहां पर, मैं वैसे आगे चलकर डिफरेंस बताऊंगा, राष्ट्रीय आपातकाल में ना राज्य सरकारें निलंबित नहीं होती हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि राज्य सरकारों ने काम करना बंद कर दिया है। राष्ट्रपति शासन में होता है, राष्ट्रपति शासन में राज्य सरकार को निलंबित कर दिया जाता है, कोई काम नहीं करेंगी वो। बट यहाँ पे दूसरा, राष्ट्रीय आपातकाल हो, राष्ट्रपति शासन हो या वित्तीय आपातकाल हो, हाई कोर्ट जो है उसकी पावर के साथ कोई कंट्रोल नहीं है, हाई कोर्ट की पावर नहीं रोकी जाती है, हाई कोर्ट न्यायपालिका अपना वर्क करती रहती है, ठीक है। तो आप लोगों को याद रखना, ये यूपीएससी क्वेश्चन में इस तरह से बहुत बार कंफ्यूज करता रहता है। अब राष्ट्रीय आपातकाल जब लगता है, राष्ट्रीय आपातकाल की मैं बात कर रहा हूं, तो आप सोचिए मौलिक अधिकारों पर क्या प्रभाव पड़ता है। वो तो मैंने बता दिया कि विधायी प्रभाव जो है राज्य के साथ संबंध किस तरह से प्रभावित होते हैं। राज्य सूची के विषय पर केंद्र सरकार जो है या संसद जो है कानून बना सकती है, राष्ट्रपति जो है अगर आप लोग देखेंगे वह अध्यादेश जारी कर सकता है। मौलिक अधिकारों को लेकर चीजें समझ लीजिए।
फंडामेंटल राइट को लेकर। एक तो जब आपका जो राष्ट्रीय आपातकाल लगता है ना, राष्ट्रीय, मैंने कहा बाह्य आक्रमण के आधार पर या युद्ध के आकार पर, तो आप सोचेंगे अनुच्छेद 19 जो है, ठीक है, ये स्वतः निलंबित हो जाता है, इसको याद रखेंगे आप लोग, ठीक है। जो आर्टिकल 358 है, 358 है, इसमें इसका प्रावधान किया गया है कि अनुच्छेद 19 जो है स्वतः खत्म भी हो जाता है और स्वतः जैसे ही राष्ट्रीय आपातकाल खत्म होता है ये पुनर्जीवित भी हो जाता है। बट दूसरी चीज आप यहां पर समझेंगे, अनुच्छेद तीन सौ जो उनसठ, जो 359 वाला अनुच्छेद है, इसमें 20 और 21 को छोड़कर, ठीक है, अनुच्छेद 20 और 21 कभी भी निलंबित नहीं होते हैं, चाहे किसी भी तरह का आपातकाल हो, बट यह निलंबित नहीं होते हैं। और ये जो इनको छोड़कर बाकी जो मौलिक अधिकार हैं वो निलंबित हो जाते हैं, बट किसके आदेश पर? राष्ट्रपति के आदेश पर। जब तक राष्ट्रपति आदेश नहीं देगा तब तक ये चीजें निलंबित नहीं होंगी, और सीमा भी राष्ट्रपति निर्धारित करेगा इनकी समयावधि, जब तक वो बोलेगा अपने आदेश में तब तक ये ये वाले जो मौलिक अधिकार है वो निलंबित रहेंगे, ठीक है। तो आप लोगों ने फंडामेंटल राइट को लेकर भी इसको चीजें समझ ली। जल्दी से हम लोग देखते हैं कि जो आपका, अच्छा एक चीज याद रखेंगे, इसको विद इन वन मंथ राष्ट्रपति को लिखित सिफारिश पर ही आपातकाल की घोषणा करनी होगी, ठीक है। जैसे पहले नहीं था ये प्रावधान, कौन से माध्यम से आया? चवालीस में। चवालीसवें संवैधानिक संशोधन को बहुत अच्छे से याद रखना है। इससे राष्ट्रपति को ये ये परमानेंट वो कर दिया गया, बाध्यकारी कर दिया गया, जब तक आपको मंत्रिमंडल कैबिनेट लिखित रूप में नहीं भेजती है तब तक आप लोग आपातकाल को लागू नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखना है कौन से अमेंडमेंट के माध्यम से की गई। दूसरा, एक मंथ के अंदर आपको इसको संसद से पारित करवाना होगा, ठीक है। एक मंथ के अंदर, विद इन वन मंथ के अंदर आपको इसको पारित कराना होगा, और जैसे एक मंथ में संसद पारित कर सकती है तो छह महीने तक आपातकाल बना रहेगा, ठीक है। ऐसे ही छह छह महीने करके आप इसको आगे बढ़ा सकते हैं। अब जल्दी से हम लोग देख सकते हैं जो दूसरे प्रकार का आपातकाल है, जिसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, राष्ट्रपति शासन, ठीक है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, थ्री फिफ्टी सिक्स में इसका प्रावधान है, बट एक और है 365, दोनों के माध्यम से राष्ट्रपति राष्ट्रीय जो राष्ट्रपति शासन है वो लगाया जा सकता है। फर्क क्या है इसके अंदर? यह है कि अगर राज्य सरकार संविधान के प्रावधानों का पालन नहीं कर रही है 356 के तहत तो राष्ट्रपति शासन लगेगा। बट इसके अंदर क्या है, अगर केंद्र के निर्देशों का पालन नहीं कर रही है तो राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाएगा। दोनों तरीके से लगेगा राष्ट्रपति शासन, ठीक है, याद रखेंगे इसको आप। दूसरा, यह मैक्सिमम तीन साल तक लगाया जा सकता है, ठीक है। और दूसरा, इसकी जो अनुमति है, ठीक है, संसद से दो माह में संसद से इसको पारित कराना होगा। और मैंने आप लोगों को क्या बताया, इसमें जो है राज्य सरकार निलंबित कर दी जाती है, ठीक है। राष्ट्रीय आपातकाल में राज्य सरकार को निलंबन नहीं किया जा रहा था, इसमें राष्ट्रपति में, राष्ट्रपति शासन में राज्य सरकार निलंबित कर दी जाती है और कहीं ना कहीं पर केंद्र सरकार के पास सारी शक्तियां जो राज्य की हैं केंद्र सरकार के पास आ जाती हैं, ठीक है। ये लो आप लोगों ने बहुत अच्छे से चीजें राष्ट्रपति शासन को लेकर भी समझ ली।
अब जल्दी से एक और देख लेती हैं, एक चीज और, राष्ट्रपति शासन अगर लगा है ना तो नागरिकों के मौलिक अधिकारों पर इससे कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला, ना ही उस राज्य के हाई कोर्ट की शक्तियां इससे प्रभावित होने वाली हैं, ये आप लोग अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। तीसरा जल्दी से देख लेते हैं, वित्तीय आपातकाल। वित्तीय आपातकाल, ठीक है। सबसे पहले अनुच्छेद 360, ठीक है, भारत में आज तक वित्तीय आपातकाल को लागू नहीं किया गया है, याद रखेंगे। राष्ट्रपति शासन बहुत बार लग चुका है और जो राष्ट्रीय आपात है वो 3 बार लग चुका है, आप लोगों को याद होगा 1962 से 1968 तक पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल लगा, जब चीन की द्वारा नेफा को लेकर हमला किया गया अरुणाचल प्रदेश को लेकर, है ना। दूसरा आप लोगों को याद होगा 1971 से लेकर 77 तक राष्ट्रीय आपातकाल दूसरी बार लगा, है ना, जब पाकिस्तान के साथ हम लोग युद्ध में थे। और तीसरा आपातकाल जब पहले दूसरा वाला चल रहा था, उसी के बीच में आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा 1975 से 1977 तक लगा दिया गया, ठीक है। तो आप लोग याद रखेंगे दोनों तीनों चीजें, वो तीन बार लग चुका है, राष्ट्रपति शासन कई बार लगाया जा चुका है, बट वित्तीय आपातकाल आज तक भारत में इसको नहीं लगाया गया है, इसको याद रखेंगे। दूसरा, इसको विद इन वही दो माह के अंदर इसको संसद से पारित करना होगा, ठीक है। और इसको ना बार बार संसद के अनुमोदन की जरूरत नहीं है, जब तक एक बार अनुमोदन मिल गया तो जब तक राष्ट्रपति इसको वापस नहीं लेते हैं तब तक ये लागू रहेगा, ठीक है। भारत में आज तक जब भी 1990s के दौर में आर्थिक संकट बना था बट वित्तीय आपातकाल नहीं लगा था, ठीक है। तो आप लोग इसको लेकर भी अच्छे से याद रखेंगे, संसद के अनुमोदन की एक बार जरूरत पड़ती है, उसके बाद इसको अनुमोदन की जरूरत नहीं पड़ती है, जब तक चाहे तब तक ये लगा रह सकता है, ठीक है। तो ये तीनों चीजें आपातकाल को लेकर हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझ ली। उसके अलावा जो दूसरे पहले से पहला और दूसरा टॉपिक हम लोगों ने जो केंद्र राज्य संबंधों को लेकर और मूल संरचना को लेकर बहुत अच्छे से समझ लिया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।